नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज यादव और आप देख रहे हैं टारगेट 99 चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में लूसेंट व सुन्नी सामान्य ज्ञान से संबंधित भूगोल का यह वीडियो लेकर के प्रेजेंट हुए हैं, जिसमें अक्षांश व देशांतर के बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा ले ताकि मेरे द्वारा डाला गया हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। भाग पाँच, अक्षांश व देशांतर। फर्स्ट प्रश्न है, भूमध्य रेखा से उत्तर या दक्षिण किसी दिए गए स्थान को कोन की कोणीय दूरी क्या कहलाती है? अक्षांश कहलाती है। निम्नलिखित में कौन सा बृहत वृत्त का उदाहरण है? सबसे बड़ा वृत्त का उदाहरण कौन है? तो भूमध्य रेखा, जो कि सबसे बड़ा वृत्त का उदाहरण है। नेक्स्ट है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर निम्न में से क्या है? यह साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा को कहा जाता है। नेक्स्ट है, ध्रुवों की तरफ जाने पर अक्षांश रेखा के व्यास की प्रकृति कैसी होती है? यह घटती रहती है। नेक्स्ट है, इसमें सुमेलित करना है सूची फर्स्ट एवं सूची सेकंड से। ध्यान से देखिए, सूची फर्स्ट सूची सेकंड। भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा जो जीरो, जीरो डिग्री होती है। कर्क रेखा, कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तर को कर्क रेखा कहा जाता है। मकर रेखा साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण की रेखा को मकर रेखा कहा जाता है। आर्कटिक वृत्त, आर्कटिक वृत्त जो कि साढ़े छियासठ डिग्री उत्तर उत्तरी रेखा को आर्कटिक वृत्त कहा जाता है। एवं आर्कटिक अंटार्कटिक, एक है आर्कटिक वृत्त एवं है नेक्स्ट है अंटार्कटिक वृत्त, यह साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिण की रेखा को अंटार्कटिक वृत्त कहते हैं। दोस्तों इसको फिर से ध्यान से सुनिए। जीरो डिग्री रेखा को भूमध्य रेखा कहते हैं। साढ़े तेईस डिग्री उत्तर की रेखा को कर्क रेखा कहा जाता है। साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण की रेखा को मकर रेखा कहा जाता है। नेक्स्ट है, साढ़े छियासठ डिग्री उत्तर की रेखा को आर्कटिक वृत्त कहा जाता है एवं साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिण की रेखा को अंटार्कटिक वृत्त कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, धरातल पर एक डिग्री अक्षांश की दूरी निम्न में से किसके बराबर होती है? 111 किलोमीटर। भूमध्य रेखा के अतिरिक्त कौन सी अक्षांश रेखा पृथ्वी के दो बराबर भागों में विभाजित करती है? कोई भी अक्षांश नहीं। नेक्स्ट प्रश्न है, मकर रेखा अथवा साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण अक्षांश वृत्त निम्नलिखित में से कहाँ से होकर गुजरती है? मालागासी से होकर गुजरती है। वह काल्पनिक रेखा जो पृथ्वी के दो भागों में बांटती है क्या कहलाती है? भूमध्य रेखा। साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिण अक्षांश को कहते हैं अंटार्कटिक वृत्त कहा जाता है। नेक्स्ट है, दोनों ध्रुवों को जोड़ने वाली वह काल्पनिक रेखा जो भूमध्य रेखा को समकोण पर प्रतिच्छेद करती है क्या कहलाती है? देशांतर कहलाती है। नेक्स्ट प्रश्न है, दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी निम्न में से किस नाम से जानी जाती है? गोरे के नाम से जानी जाती है। एक देशांतर से दूसरे देशांतर के बीच कितना समय अंतर होता है? चार मिनट का। वह अक्षांश रेखा जिस पर सदैव दिन व रात की अवधि समान रहती है, भूमध्य रेखा पर। नेक्स्ट निम्नलिखित में से कौन है सुमेलित नहीं है? तो जो सुमेलित है उसको हम लोग पहले देखेंगे। कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ, मकर रेखा साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री साउथ है की रेखा को मकर रेखा कहते हैं। आर्कटिक आर्कटिक वृत्त जो कि साढ़े छियासठ डिग्री नॉर्थ है को आर्कटिक एवं अटलांटिक वृत्त जो कि साढ़े छियासठ डिग्री साउथ को अटलांटिक वृत्त कहा जाता है। पर इसमें जो दिया है यहाँ पे एक है जो कि गलत है, प्रधान यामोत्तर 180 डिग्री को दिया है जो कि गलत है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो जो सही है उसको देखेंगे, पहला है जो कि गलत है, दूसरा है सही है। किसी भी स्थान की ग्रीनविच रेखा से कोणीय दूरी को उस स्थान का देशांतर कहा जाता है। देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी विषुवत रेखा पर अधिकतम एवं ध्रुवों पर शून्य होती है। विषुवत रेखा पर देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी 111.3 किलोमीटर होती है। नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो इसमें भी जो सही है उसको देखेंगे। विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर जाने पर अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी में आंशिक रूप से वृद्धि होती है। अगला कारण है, विषुवत रेखा एक बृहत वृत्त है एवं सभी देशांतर रेखाएँ बृहत वृत्त है। नेक्स्ट प्रश्न है, दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी लगभग होती है 111 किलोमीटर। नेक्स्ट प्रश्न है, एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी कहाँ पर होगी? विषुवत रेखा पर। कुल अक्षांशों की संख्या कितनी है?
एक सौ अस्सी। कुल अक्षांशों की संख्या जो कि एक सौ अस्सी है। नेक्स्ट है, देशांतरों की संख्या कितनी है? तीन सौ साठ। नेक्स्ट है, विषुवत रेखा के समानांतर काल कल्पित रेखाएँ क्या कहलाती है? अक्षांश रेखा कहलाती है। नेक्स्ट प्रश्न है, पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव एवं दक्षिणी ध्रुवों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? देशांतर रेखा। प्रधान प्रधान मध्याह्न रेखा किस स्थान से होकर गुजरती है? यह ग्रीनविच से होकर गुजरती है। ग्रीन ग्रीनविच रेखा से तात्पर्य है। ज़ीरो डिग्री देशांतर को ग्रीनविच कहा जाता है। नेक्स्ट है, मकर रेखा निम्न में से किस देश से होकर नहीं जाती है? मकर रेखा जो कि दक्षिण अफ्रीका, अर्जेंटीना एवं चिली से होकर जाती है, पर फिलीपींस से होकर नहीं जाती है। पृथ्वी एक घंटे में कितना देशांतर घूम लेती है? पंद्रह डिग्री। दक्षिण ध्रुव का अक्षांश है नब्बे डिग्री। नेक्स्ट है, इसमें सुमेलित करना है सूची फ़र्स्ट एवं सूची सेकंड से। तो आइए देखते हैं। विषुवत रेखा ज़ीरो डिग्री अक्षांश को कहते हैं। कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को कहते हैं। मकर रेखा साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण दक्षिण अक्षांश को मकर रेखा कहते हैं एवं ग्रीनविच ज़ीरो डिग्री देशांतर को ग्रीनविच कहते हैं। ज़ीरो डिग्री अक्षांश को विषुवत रेखा, ज़ीरो डिग्री देशांतर को ग्रीनविच कहा जाता है। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को कर्क रेखा एवं साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण अक्षांश को मकर रेखा कहा जाता है। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट है, इसमें भी सुमेलित करना है सूची फ़र्स्ट एवं सूची सेकंड से। आर्कटिक वृत्त साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश को आर्कटिक वृत्त कहा जाता है। अंटार्कटिक वृत्त अंटार्कटिक वृत्त साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिण अक्षांश को कहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा 180 डिग्री देशांतर को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहते हैं एवं विषुवत रेखा जो कि ज़ीरो डिग्री अक्षांश को विषुवत रेखा कहा जाता है। एक बार फिर से ध्यान से सुनिए। आर्कटिक वृत्त साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश को कहा जाता है, साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिण अक्षांश को अंटार्कटिक वृत्त कहा जाता है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा 180 डिग्री देशांतर को कहा जाता है एवं ज़ीरो डिग्री अक्षांश को विषुवत रेखा कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, दो स्थानों के देशांतर में एक डिग्री का अंतर होने पर उनके समयों में कितना अंतर होगा? चार मिनट का।
नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? कर्क रेखा जो कि जायरे से नहीं गुजरती है, भारत, म्यांमार एवं चीन से होकर कर्क रेखा गुजरती है। कर्क रेखा जो कि भारत के आठ राज्य से होकर गुजरती है। उत्तरी गोलार्ध में भूधरातल अधिकतम है 30 डिग्री नॉर्थ से 40 डिग्री नॉर्थ तक। मानचित्र पर स्थित अक्षांश एवं देशांतर रेखाओं के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें दोनों एक दूसरे के लंबवत काटती है। अक्षांश अक्षांश एवं देशांतर जो कि दोनों एक दूसरे को लंबवत काटती है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसमें केवल पहला सही है। सागरों सागरों के ऊपर लगभग 30 डिग्री से 35 डिग्री उत्तर और दक्षिण अक्षांश पर विद्यमान दो कटिबंधों में प्रत्येक हॉर्स अक्षांश कहलाता है। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित नगरों में से कौन सा एक भूमध्य रेखा से सर्वाधिक निकट है? सिंगापुर। निम्नलिखित देशों पर विचार कीजिए। पहला, दूसरा, तीसरा एवं चौथा, ऑस्ट्रेलिया, नामीबिया, ब्राजील एवं चिली, जो कि मकर रेखा से गुजरती है। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा ले ताकि मेरे द्वारा डाला गया हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।